नमस्कार, मैं Purushottam Singh, Aastha foundation channel में आपका स्वागत है। डायबिटीज़ को लेकर के आप देख रहे हैं कि हम लगातार आपसे रूबरू हो रहे हैं। मैं आपसे पुनः निवेदन करूंगा कि आप हमारे astha foundation channel को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यही एक चैनल है जो आपके बिल्कुल सच्चाई डायबिटीज़ की हर अपडेट देते रहती है। हम हमेशा चाहते हैं कि आप डायबिटीज़ से के प्रति अवेयर रहें और आज हम जो इस मुद्दे पे बात करना चाह करने जा रहे हैं वो बहुत ही निर्णायक मुद्दा है आपके लिए। हम आज बात करेंगे आपकी डायबिटीज़, अगर आप डायबिटिक हैं तो आपका शुगर कंट्रोल क्यों नहीं रहता है, क्या कारण है? आप भी सोचते होंगे कि हमारा शुगर कंट्रोल क्यों नहीं रहता है। हम दवा खाते हैं, डाइट हमारा सही है, एक्सरसाइज करते हैं, बावजूद हमारा डायबिटीज़ कंट्रोल क्यों नहीं है? आपने कभी सोचा कि डायबिटीज़ आपकी कंट्रोल नहीं होने का कारण क्या है? कुछ ना कुछ तो है जिस कारण से आपकी डायबिटीज कंट्रोल नहीं रहती है। आज हम इसी मुद्दे पे बात करेंगे। तो इस मुद्दे पे बात करने के पहले पुनः एक बार फिर मैं आपसे निवेदन करूंगा कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम जो आपसे बात करेंगे वो दिल की बात करेंगे और सच्ची बात करेंगे। एक एक पॉइंट्स आप हमारा सुनिएगा। डायबिटीज़ से संबंधित जो हम आपको बात कर रहे हैं वो हम बिल्कुल हमारा 10 साल का एक्सपीरियंस जो हम डायबिटीज़ को लेकर के जो हम काम कर रहे हैं उस चीज़ को हम आपको बताते हैं। आपकी डायबिटीज़, अब हम आते हैं अपने मुद्दे पे। आप सोचते होंगे कि हम सब चीज़ करते हैं, जो डॉक्टर्स बोला हमें वो भी करते हैं, डाइट ठीक हमारा है, मूवमेंट हम वॉक करते हैं, फिर भी डायबिटीज़ हमारा कंट्रोल नहीं है। इसके पीछे का कारण है। इसके पीछे का कारण हम आपको बताते हैं कि आखिर आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल क्यों नहीं रहती है। सबसे पहला कारण है, आप डाइट लेते हैं लेकिन डाइट डाइट का जो टाइम टेबल है उसमें कहीं ना कहीं फ्लैक्चुएशंस होती है, आपकी उतार चढ़ाव होता है। मानता हूं कि आप डाइट डाइट लेते हैं और बिल्कुल सही डाइट लेते हैं, लेकिन डाइट लेने का जो समय है वो आपका गलत है। सबसे पहले कोशिश ये कीजिए कि आप भूखे पेट ना रहें। जो डायबिटीज़ से ग्रसित हैं उनके लिए मेरा बहुत ही बड़ा रामबाण है, आप इसे गांठ बांध लें, आप खाली पेट नेवर कभी ना रहें। हमेशा कुछ ना कुछ, भूख लगे या ना लगे, हर दो घंटे पर कुछ ना कुछ आप खाते रहें। उससे होगा कि आपके ब्लड शुगर कंट्रोल में रहेगी।
और यही कारण है कि आप इग्नोर करने का, खाने का किस समय खाते किस समय है। हालांकि आप खाते वही हैं जो आपको बोला गया है, लेकिन उसकी टाइमली टाइम सेटिंग के कारण आपका ब्लड शुगर फ्लैक्चुएट होता रहता है। इसलिए आप सबसे पहले निर्धारित करें कि हमारा भोजन समय पर हो, जिससे कि हमारा ब्लड शुगर नियंत्रित रहे। दूसरा सबसे बड़ा कारण है, जैसा कि आपको मैंने बताया कि आप समय पर दवा लेते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपका डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं रहता है। यहाँ पर आपको देखना ये होगा कि जो आप दवा लेते हैं वो दवा का शेड्यूल क्या है। डॉक्टर्स आपको अगर बताते हैं कि आप दवा इस समय लेना है, दो बजे दिन में खाना है और आधा गोली खानी है, तो आपको ये मेंटेन करना होगा। क्योंकि बहुतों में ऐसा देखा जाता है कि जो डॉक्टर्स की राय होती है दो बजे खाना है तो वो तीन बजे खाएंगे, आधा गोली लेनी है तो आधा गोली ना खा करके हो सकता है कि मैं भी उसको इग्नोर कर दे कि चलो आज हम इस गोली को नहीं खाएं, दूसरे दिन खा लेंगे। तो ये जो टाइम फ्रेम है, ये जो शेड्यूल से दवा का, ये फ्लैक्चुएशंस आपका होता है, इसको कभी इग्नोर ना करें। जो दिया दवा दिया गया है डॉक्टर्स के द्वारा, जो शेड्यूल्स दिया गया है कि इस समय खाना और इतनी गोली इतनी डोज खानी है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यही गलती आपसे होती है जिस कारण से फ्लैक्चुएशंस आपका डायबिटीज़ का होता रहता है। तो ये दो चार बातें मैंने बताई और ये दोनों बात बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और तीसरा जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ वो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट। आप सोचते होंगे कि मैं वॉक करता हूँ, मैं टहलता हूँ, उसके बावजूद भी हमारी डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं होती है। बिल्कुल डायबिटीज़ में टहलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर कंट्रोल आपको रखना है तो टहलना ही होगा। लेकिन टहलने का जो तरीका होता है वो हो सकता है कि आप गलत कर रहे हो। हो सकता है कि टहलने में बहुत ज़्यादा आप टहल लिए हों या बहुत ज़्यादा आप तेज़ी टहलते हों। बहुत ऐसे लोग होते हैं कि टहलने में बहुत फास्ट चलते हैं और टहलने का जो टाइम फ्लैक्चुएशंस होता है वो कभी-कभी इग्नोर कर देते हैं कि चलो आज नहीं तो कल कर लेंगे, जब वाक हमें करना है तो आज नहीं तो कल कर लेंगे, कल नहीं तो परसों करेंगे तो वो मेंटेन हो जाएगा। ये नहीं होती है। आप इसे गांठ बांध लें। आपको जब डायबिटीज़ हो गया तो आपको एक घंटा, चाहे वो जाड़ा हो, गर्मी हो, बरसात हो, कितना भी ज़बरदस्त काम क्यों ना हो, कितनी भी भारी काम आपको क्यों ना आ जाए, टहलना ना छोड़ें। वो आपको करना है। और उसका एक सिस्टम है टहलने का, बिल्कुल स्लोली स्लोली, जिस हिसाब से मूवमेंट्स होती है पार्क में, छत पे, कहीं भी आप उसी हिसाब से टहलें। देखिए आपका डायबिटीज़ नेचुरली ही कंट्रोल रहेगा।
स्वाभाविक है कंट्रोल आपकी डायबिटीज रहेगी। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस यहाँ ये है जो डायबिटीज ना कंट्रोल होने का, क्योंकि आप तो समझ रहे हैं कि मेरी डायबिटीज कंट्रोल है, और ना होने का वो है आपका ब्लड शुगर मॉनिटरिंग ना करना। हालांकि डॉक्टर्स की सलाह रहती है कि आप हर समय ब्लड शुगर की मॉनिटरिंग करें, क्योंकि जब दवा डॉक्टर्स का चलता है तो उसमें ब्लड शुगर की जो मात्रा होती है फ्लैक्चुएट्स होती रहती है, और अगर आप कंटिन्यूसली हर पंद्रह दिन पर ग्लूकोमीटर अपने पास रख करके ब्लड की मॉनिटरिंग करते हैं और डॉक्टर को रिपोर्ट करते हैं तो डॉक्टर उसी हिसाब से आपकी दवा का एडजस्टमेंट्स करता है। तो वो अगर संभव ना हो तो फिर आपका फ्लैक्चुएशन से डायबिटीज़ का ब्लड शुगर का रोकेगा ही नहीं, क्योंकि आप गलती यहीं पर करते हैं कि आप मॉनिटरिंग ना करके तीन महीना, दो महीना, चार महीना पर एक बार देखते हैं और उसमें आपको पता चलता है कि मेरा ब्लड शुगर कभी हाई हो गया और कभी नापते हैं तो कभी लो हो गया। तो इसमें जो बातें पता चल कर डॉक्टर को पता कर पाना ये थोड़ी उनके लिए प्रॉब्लम होती है। तो इसको थोड़ा मैनेज कीजिए, आप हर पंद्रह दिन पर अपने ब्लड शुगर को मॉनिटरिंग कीजिए। चूँकि डायबिटीज आपको हो गई एक बार तो आपको अपने वर्कआउट में समय देना ही होगा। इस चीज़ को आप मान के चलिए कि आपको समय देना होगा अपने डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए। कोई दूसरा नहीं आएगा आपको बताने के लिए। हाँ, परिवार से सहयोग आप ले सकते हैं, परिवार को की मदद आप ले सकते हैं। उन्हें बताइए कि हमें डायबिट दवा का कब खाना है, वो आपकी मॉनिटरिंग करे, कब आपको खाना खाना है उनकी मॉनिटरिंग करे। खाने पीने में आप खाइए, खाने में किसी तरह की परहेज नहीं है। यह अगले वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, किसी तरह का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, क्यों नहीं है उस पर हम बात करेंगे अगले मिनट। अभी मैं सिर्फ इतना ही बताने आपको आया था कि डायबिटीज़ आपकी फ्लैक्चुएट होती है, आप हर एक्टिविटीज़ को करते हैं उसके बावजूद। तो ये जो रीजन्स हमने बताया इसको आप नोट कर लें, और अगर कंटिन्यूसली इस रीजन्स को नोट करके आप फॉलोअप करते हैं तो आप देखिए कि आप डायबिटीज़ आपकी कैसी कंट्रोल रहती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है तो मुझे सिर्फ इतना ही कीजिए, मेरे लिए ये आपका एक रिक्वेस्ट है कि आपसे कि आप हमारी वीडियो को शेयर कर दीजिए थोड़ा और सब्सक्राइब कर लीजिए। रीज़न यही है कि हम आपसे जुड़े रहें और आपको अपडेट बताते रहें कि एज ए काउंसलर मैं डायबिटिक पे काम करता हूँ, तो एज ए काउंसलर मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। और डायबिटीज़ में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट होता है काउंसलर की, जो टाइम टू टाइम आपको मदद करता रहे, बताता रहे कि आपकी डायबिटीज़ कैसे कंट्रोल करनी है आपको। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप हमारे साथ जुड़े रहिए। तो आस्था फाउंडेशन के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, जिससे कि आपके अलावा दूसरे को भी फ़ायदा हो। तो चलिए हम अगले सेगमेंट में फिर किसी डायबिटीज़ के पहलू पे बात करेंगे। तब तक के लिए जो मैंने आपको बताया उसको फॉलो कीजिए और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।